तो चलिए देखते हैं हमारा अगला वर्ड क्या है। कोलोसल। कोलोसल का मतलब क्या होता है? Colossal is an adjective. Colossal is an adjective जिसका क्या मतलब है? जिसका मतलब है विराट, बहुत ही विराट दिखना, ह्यूज दिखना, बहुत ही बड़ा दिखना, है ना। जैसे कोलोजल का, सॉरी कोलोसल का काजल निकला हुआ था। क्या निकला हुआ था? काजल। वाई कोलोसल नाम रखा गया? क्योंकि उससे आंखें बड़ी दिखती हैं काजल लगा के, तो that is colossal. Colossal eye kajal, है ना। तो मीनिंग क्या है? एक्सट्रीमली लार्ज और ग्रेट, बहुत ही ज्यादा विशाल। जब विष्णु जी ने वामन अवतार लिया था तो उनका इतना विशाल रूप था कि उन्होंने तीन पग में ही धरती नाप ली। कहने का मतलब सबसे कोलोसल रूप था। क्या था इनका? कोलोसल रूप था। तो मीनिंग होता है एक्सट्रीमली लार्ज, एक्सट्रीमली ग्रेट, विराट रूप, है ना। तो सिनोनिम्स में अगर कहें तो सिनोनिम्स क्या होंगे इसके? Huge, massive, enormous, huge, massive, enormous, gigantic, gigantic, mammoth, mammoth, है ना। अच्छे पैसिव वर्ड्स आपके पास हैं, इनको नोट डाउन कीजिए। ह्यूज बहुत बड़ा, मैसिव, इनॉर्मस और बहुत ही बड़ा, gigantic, gigantic and mammoth. Antonym इसका क्या होगा? बहुत सूक्ष्म, छोटा सा, टाइनी, मिनिस्क्यूल, प्यूनी। प्यूनी मतलब again the same, tiny. Sentence में इस कोलोसल को कैसे यूज करोगे आप? जैसे she is wearing a colossal kajal, she is wearing a colossal kajal. नाम ही वही रखा है इन्होंने ब्रांडिंग के लिए, क्या कर सकते हैं। अब सेंटेंस में देखिए, she must wear the colossal kajal to give a colossal and grander appearance to her eye. देखिए आपके पास वर्ड्स आ गए ना, पढ़ते भी जाएंगे, देखते भी जाएंगे किस तरीके से वर्ड्स को हम पुट कर सकते हैं, है ना। मतलब विराट, ध्यान रखेंगे इन इमेजेस से। इमेजेस, वीडियोस, कोई क्लिप ऐसी हो कि आपके दिमाग में फिट हो जाए, ध्यान ना भी हो तो एटलीस्ट इतना तो पता हो, तो क्लिक कर जाएगा, है ना। तो नेक्स्ट चलिए वर्ड पर आते हैं। इंसेप्शन का मतलब क्या होता है बताइए। इंसेप्शन मतलब the very beginning, origin, start, source, the establishment or starting point of an institution or activity or an activity. Inception देखिए आपका टी आई ओ एन शन है, नाउन है, इसीलिए इसका मतलब है आरंभ, बिगिन होना, बिगिन होना। तो सिनोनिम्स क्या होंगे? नींव रख दिया हमने, बिगिन कर दिया। क्या कर दिया? बिगिन कर दिया, इनिशिएट कर दिया, सेट कर दिया, सेटिंग।
ओरिजिनेशन। ओरिजिनेशन मतलब क्या सेट कर दिया? ओरिजिन कर दिया। क्या कहेंगे इसको? ओरिजिन। इंसेप्शन मतलब ओरिजिन करना, किसी चीज को क्रिएट करना, या फिर इंसेप्शन मतलब बिगिन करना, स्टार्ट करना, स्टार्ट करना। अब इसका उल्टा क्या हो जाएगा? एंड करना, कंक्लूड करना, एक्सपायर करना, क्लोज करना, खत्म करना, है ना। सेंटेंस में देखिए कैसे यूज करेंगे, we will assist you at every stage from inception to completion. कहने का मतलब yes, we will assist you at every stage from inception to completion. जब तक आपका काम कंप्लीट नहीं हो जाता, क्रैक नहीं हो जाता एग्जाम, तब तक हम आपको असिस्ट करते रहेंगे फ्रॉम इंसेप्शन टू कंप्लीशन, जब शुरुआत से लेकर अंत तक, जब तक कंप्लीट नहीं हो जाता है। तो इंसेप्शन मतलब क्या है? अच्छा, यहाँ से आपको कैसे इंसेप्शन समझ में आ रहा है? इस यूनिवर्स का इंसेप्शन कहाँ से हुआ, बिगिन कहाँ से हुआ, ओरिजिन कहाँ से हुआ? बिग बैंग थ्योरी आपकी है ना, क्या कहती है कि एक छोटे से न्यूक्लियस से सारा ब्रह्मांड बन गया, है ना। तो ओरिजिन, इंसेप्शन की बात हमने कर दी। किसकी बात कर दी? इंसेप्शन, है ना। चलिए नेक्स्ट वर्ड पर आ जाएं, पैराडॉक्स। पैराडॉक्स का मतलब क्या होता है? ये वर्ड आपने कई बार देखा होगा, सुना होगा, पर मीनिंग क्या समझे आप आज तक? कभी इस चीज को ठीक से समझ पाए कि पैराडॉक्स का मतलब क्या होता है? पैराडॉक्स का मतलब क्या होता है? इट इज अ नाउन जिसका मतलब होता है विरोधाभास। विरोध आभास से बना है विरोधाभास। विरोधाभास मीनिंग क्या होता है इसका? मीनिंग देखिए, a seemingly contradictory statement which when investigated may prove to be well founded or true. जो सुनने में बहुत ही विरोध लगता है, मतलब कॉन्ट्राडिक्टरी लगता है, है ना, सुनने में लगता है कि ऐसा तो हो ही नहीं सकता, या फिर अपोजिट लगता है, कॉन्ट्राडिक्टरी लगता है, लेकिन जब आप तह में जाओगे, मतलब जब आप उसके एकदम डेप्थ में जाओगे, तो डेप्थ में जाने पर पता चलेगा कि हाँ ऐसा तो है, लेकिन ये बात सत्य है कहीं ना कहीं। तो मतलब पैराडॉक्स की बात होगी। सिनोनिम क्या होगा? एब्सर्डिटी या एनिग्मा, जो पजल कर दे रहा है हमें, नहीं समझ पा रहे हम, तो मिस्ट्री है, एब्सर्ड हो गया हमारे लिए वो चीज, है ना। तो एनिग्मेटिक है, पजलिंग है, परप्लेक्सिंग है। देखिए क्या है, परप्लेक्सिंग है, बिविल्डरिंग है। क्या है? बिविल्डरिंग है।
बिम्यूजिंग है। कहने का मतलब, लेकिन इन सबसे, इन सब में से पैराडॉक्स का थोड़ा सा हटकर मीनिंग क्या निकलता है। अब वर्ड्स अलग है तो थोड़ा तो मीनिंग में डिफरेंस होगा ही ना। सिनोनिम्स तो सिनोनिम्स हैं अपनी जगह, लेकिन पैराडॉक्स का मतलब क्या होता है, दो ऐसी कॉन्ट्राडिक्टरी बातें जहाँ पे लेकिन लग रहा है कि हाँ ये तो कहीं ना कहीं सच है। तो एंटोनिम्स क्या होंगे कि सर्टेन ऐप जहाँ पे, या फिर कोई एक्सियोम है, कोई नॉर्मल चीज़ है जो हाँ आप जानते हैं कि हाँ ऐसा ही है, जो दिख रहा है वैसा ही है, पर पैराडॉक्स जो दिखता है वैसा होता नहीं है, या फिर जो हम समझते हैं वैसा होता नहीं है, अलग निकल कर आता है। In a strange paradox the medicine made Heather sick before it made her better. अब देखिए यहाँ पे पैराडॉक्स कैसे है, पैराडॉक्स का यूसेज समझिए और उसका मीनिंग और क्लियर हो जा रहा है सेंटेंस से, समझिए क्या कह रहा है। इस स्ट्रेंज पैराडॉक्स में क्या हो रहा है कि जो दवाई हैदर को दिया जा रहा था, हैदर लड़की का नाम हो गया, कि उसको जो दिया जा रहा था, जो मेडिसिन उसको दी जा रही थी, क्योंकि वो बीमार थी तो उसको मेडिसिन दी जा रही थी, तो उसको मेडिसिन देकर हैदर और थोड़ी बीमार हुई इससे पहले कि वो ठीक हो। ठीक तो हुई, मेडिसिन मिली है तो ठीक तो होना ही है, लेकिन पहले थोड़ी सी बीमार पड़ गई और, तो ये पैराडॉक्स हो गया। मतलब मेडिसिन खाकर आपकी एक्सपेक्टेशन क्या है कि आप ठीक हो जाएंगे, लेकिन क्या हो रहा है, पहले हैदर थोड़ा बीमार पड़ती है और ज़्यादा एंड then ठीक होती है। तो ये पैराडॉक्स हो गया मेडिसिन का, इन अ स्ट्रेंज पैराडॉक्स। वैसे ही पहले मुर्गी हुई या अंडा हुआ, ये भी पैराडॉक्स है, ये भी पैराडॉक्स है, कॉन्ट्राडिक्टरी है, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ तो सत्य है। अब ये इमेज देखिए, ये पैराडॉक्स इमेज है। अब ये एक्चुअली टू डी है या थ्री डी है या फिर किस तरफ मूव कर रहा है, किस तरफ टाइल्स जा रही हैं, हमें नहीं पता। ये पैराडॉक्स है, दिखने में कुछ है, है कुछ और, दिखने में कुछ है और है तो कुछ और बात, मामला माजरा कुछ और है। तो that means जब मामला माजरा कुछ और नज़र आता है और हम उसको समझते कुछ और है क्योंकि हम डेप्थ में नहीं गए होते, तो उसको कहते हैं पैराडॉक्स। आगे देखिए कंजंक्शन, आपके पास क्या वर्ड है, कंजंक्शन। अब कंजंक्शन की इमेज क्यों नहीं लिखी? <laughs> ये देखिए मैंने क्या लिख दिया, and. What is this conjunction? कुछ जरूरत ही नहीं थी, आपको तो पता है कंजंक्शन का मतलब क्या होता है, संयोजन, मतलब जोड़ना, कॉम्बिनेशन ऑफ इवेंट्स और कंडीशंस। अब यहाँ पे अगर हम ग्रामर की बात करते हैं तो कंजंक्शन हमारा सबसे अच्छा एग्जाम्पल देखिए एंड है, और है, है ना। कंजंक्शन कोई भी ऐसी चीज जो जोड़ रही है। अब यहाँ अगर सेंटेंसेस को जोड़ने वाली चीज़ को हम ग्रामर में तो कंजंक्शन बोलते हैं। अगर ग्रामर से बाहर जाए, कंसेप्ट में जाए, तो कंडीशंस और इवेंट सिचुएशन को जोड़ने वाली जो चीज़ होती है, जो कॉम्बिनेशन होता है उनका, उनको कहते हैं कंजंक्शन, मतलब जुड़ना, कंजंक्शन पर पहुंच गए, है ना।
तो कन्वर्ज होना मतलब रेज आ रही है, कन्वर्ज हो रही है, कंजंक्ट हो रही हैं, कॉन्फ्लुएंस जुड़ रही हैं, नदियाँ जुड़ती हैं जब मिलती हैं, दो नदियाँ अलग अलग नदियाँ जब मिलती हैं तो क्या कहते हैं, कॉन्फ्लुएंस, कॉन्फ्लुएंस कहते हैं उसको, confluence of rivers, association, combination मतलब मिलना। अब जब नदियों का, जैसे देवप्रयाग पर आकर कितनी नदियां मिल रही हैं, तो इस, इस कॉम्बिनेशन को, इस कंजंक्शन को क्या कहेंगे, कॉन्फ्लुएंस, है ना। कंजंक्शन कह लीजिए, कॉन्फ्लुएंस कह लीजिए, बात तो एक ही है, कॉम्बिनेशन, है ना। क्या है, कॉम्बिनेशन। सेंटेंस। और इसके एंटोनिम देखिए, अब क्योंकि कन्वर्ज हो रही हैं तो अब डाइवर्ज कर दीजिए, डाइवर्जन, है ना। डिसयूनियन, यूनियन नहीं हो रहा है, डिवीजन हो रहा है, बट रही हैं चीजें। एंटोनिम तो बहुत क्लियर है क्योंकि कंजंक्शन क्या है, मिलना, लेकिन एंटोनिम क्या है, डाइवर्जन। अच्छा, सेंटेंस में इसको कैसे कहेंगे, reading is taught using a conjunction of several method. अच्छा, जब हम पढ़ाते हैं, जब आप पढ़ते हो तो क्या सिर्फ एक लय एक ही चीज से लेके पढ़ते रहते हो? बहुत सारी चीजें मिलजुल कर, combination of various thing comes into play and then we teach you. अब जैसे मैं आपको vocab करवा रही हूँ तो मैं आपको पार्ट ऑफ स्पीच भी बता देती हूँ, मैं मीनिंग तो बताऊंगी ही बताऊंगी, बट सिनोनिम एंटोनिम्स भी बता रही हूँ, सेंटेंस में उसका यूसेज क्या है बता रही हूँ, आप मेंटल इसको, अ, पिक्चराइजेशन कैसे कर पाएँ वो भी बताती हूँ। तो एवरीथिंग कम्स इनटू प्ले, है ना। तो it is a conjunction of several methods, mnemonic method जो आपका है। समझ में आई बात? <clears throat> नेक्स्ट है आपका चेरिश। चेरिश का मतलब क्या है? चेरिश का मतलब क्या है? किसी को चेरिश करना, किसी को चेरिश करना। चेरिश करना मतलब किसी को प्रोटेक्ट करना, केयर करना। बच्चे को चेरिश करते हैं हम, हम खुशनुमा मोमेंट्स को चेरिश करते हैं, चेरिश करते हैं मतलब उसे बचा के रखना या संभालना, उसका केयर करना, किसी को बहुत प्यार भरे जेस्चर से। सिनोनिम्स क्या है? किसी को अडोर करना, एस्टीम करना या एडमायर करना, बहुत प्यार से। एंटोनिम गलत होगा, नेग्लेक्ट हो जाएगा, ओवरलुक, ध्यान ना देना मतलब ओवरलुक करना, डिसरिगार्ड करना मतलब ध्यान नहीं दे रहे हैं, रिगार्ड नहीं कर रहे हैं। तो सेंटेंस में इसको कैसे यूज करेंगे? When the world war broke out, Andy began to cherish strategical ambitions. जब वर्ल्ड वॉर ब्रोक आउट मतलब उठ जाना, कहने का मतलब शुरू हो जाना, एक ब्रेकआउट हो गया, मतलब विस्फोट हो गया उस चीज का, शुरुआत हो गई उस चीज की। When the world war broke out, अब एंडी जो पर्सन है वो स्ट्रैटेजिकल एम्बिशंस को, मतलब अपने गोल को, स्ट्रैटेजिक, स्ट्रैटेजिकल गोल्स को क्या करने लग गया, चेरिश करने लग गया, उसको अपनाने लग गया, मतलब उसका, उसको क्या करने लग गया, उस चीज़ को खुशी से अपनाने लग गया, उस चीज़ को समझने लग गया और उस चीज़ को अपने अंदर समझ के प्रोटेक्ट करने लग गया। कहने का मतलब अपने थॉट्स की बात आ गई है। बच्चे को क्या करते हैं आप, चेरिश करते हैं। बच्चे को क्या करते हैं आप, चेरिश करते हैं। कोई भी ऐसा बच्चा होगा आपका जिसे ज, कि आप उसको चेरिश ना करें, ऐसा हो सकता है क्या? तो बच्चे को चेरिश किया जाता है, है ना। चलिए, डिकोटोमी क्या बोलेंगे आप इसको, प-, बताइए, पढ़ के बताइए। अब अच्छा, इसका भी मतलब है विरोधाभास, है ना। इसका भी क्या मतलब है, विरोधाभास।